Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education के इम्पोर्टेंट MCQs का प्रैक्टिस चैप्टर वाइज करा रही हूँ, जिसमें से क्या स्पोर्ट ट्रेनिंग यानी खेल प्रशिक्षण से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, खेल प्रशिक्षण से क्वेश्चंस आते हैं जो वेरी कंफ्यूजिंग होते हैं, जिसको क्लियर करना आपको ज़रूरी है और प्रैक्टिस से ही क्लियर होगा। दोस्तों, एंड यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, वो भी बिल्कुल फ्री में। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year MCQs question पर बनाए गए हैं एंड डेली बेसिस पे चैप्टर वाइज MCQs का प्रैक्टिस तो हो ही रहा है। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है, लचीलापन यानी Flexibility कितने प्रकार की होती है? तो दोस्तों यह दो प्रकार की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लचीलापन कौन कौन से दो प्रकार की होती है? ऑप्शन है क्रियाशील लचीलापन यानी एक्टिव Flexibility, बी है अक्रियाशील लचीलापन यानी passive flexibility and agility, and D है ए एंड बी दोनों। तो जैसा कि आप समझ गए होंगे, जो Flexibility या लचीलापन होता है दो टाइप्स का होता है, एक्टिव एंड पैसिव Flexibility यानी क्रियाशील और अक्रियाशील Flexibility. नेक्स्ट है नेक्स्ट है क्रियाशील लचीलापन यानी एक्टिव Flexibility कौन से दो प्रकार की होती है? तो दोस्तों सबसे पहले तो जानेंगे एक्टिव और पैसिव Flexibility होता क्या है। एक्टिव Flexibility में जो हमारी गति की मात्रा होता है उसमें वृद्धि यानी रेंज ऑफ मूवमेंट में वृद्धि जो होता है स्वयं द्वारा होता है, बिना किसी व्यक्ति या वस्तु की सहायता से, ठीक है। एंड जो पैसिव Flexibility होती है अक्रियाशील, उसमें पैसिव Flexibility में इसमें गति की मात्रा यानी रेंज ऑफ मूवमेंट में वृद्धि जो है किसी व्यक्ति अथवा वस्तु की सहायता से बढ़ा ली जाती है, ठीक है। एक्टिव में बिना किसी वस्तु या व्यक्ति की सहायता से और पैसिव में किसी व्यक्ति या वस्तु की सहायता से अपनी गति की मात्रा को बढ़ाया जाता है। तो यहाँ पे क्या क्वेश्चन है कि क्रियाशील यानी कि एक्टिव Flexibility कौन सी दो प्रकार की होती है? यह दो प्रकार की होती है, क्रियाशील और गतिशील। कौन सी दो प्रकार की होती है? स्थिर और गतिशील दो प्रकार की होती है, यानी कि स्टैटिक और डायनेमिक, स्टैटिक एंड डायनेमिक दो प्रकार की होती है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी होगा, C and D, B and C दोनों, ठीक है।
तो यहाँ पे जो एक्टिव फ्लेक्सिबिलिटी है यानी कि सक्रिय क्रियाशील जो है आपका लचीलापन है वो दो प्रकार का होता है, स्टैटिक एंड डायनामिक लचीलापन यानी कि गतिशील और स्थिर लचीलापन, यानी इसको स्टैटिक एंड डायनामिक फ्लेक्सिबिलिटी बोलेंगे। नेक्स्ट है, कौन सी विधि लचीलेपन को विकसित करती है? तो यहाँ पे है, पहला है ए है लयबद्ध खिंचाव विधि यानी बैलिस्टिक मेथड, बी है मंद खिंचाव विधि यानी slow stretch and hold method, and C है मंद खिंचाव व स्थिरता विधि यानी slow stretch in slow stretching method and उपयुक्त सभी। तो यहाँ पे उपयुक्त सभी विधि हैं आपके फ्लेक्सिबिलिटी को डेवलप करने के लिए यानी लचीलेपन को विकसित करने के लिए। बैलिस्टिक होल्डिंग यानी कि इसके विधियां हैं ballistic method, static method, dynamic method, PNF method, इतनी सारे विधियां हैं। तो यहाँ पे बैलिस्टिक मेथड दिया है and slow stretch and hold method दिया है, स्लो स्ट्रेचिंग मेथड दिया है, ये सभी मेथड है, इसको भी आप याद कर लीजिएगा। तो उपयुक्त सभी यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट है लयबद्ध खिंचाव, लयबद्ध गति बाउंसिंग और बॉबिंग के साथ खिंचाव की मुद्रा को प्राप्त करने की विधि को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसको, इस विधि को कहते हैं बैलिस्टिक स्ट्रेच विधि। इसमें जोड़ों के कोण में वृद्धि रिदमिक यानी लयबद्ध तरीके से और काउंटिंग के साथ की जाती है, जैसे बाउंसिंग, खिंचाव, लयबद्ध खिंचाव, स्ट्रेचिंग, लयबद्ध गीत, स्विंग, बाउंसिंग आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लचीलेपन को विकसित करने की विधि को क्या कहते हैं जिसमें प्रगाहकों की तंत्रिका मांसपेशियों को उत्तेजित करती है? तो इसको कहते हैं दोस्तों पोस्ट आइसोमेट्रिक स्ट्रेच विधि। क्या कहते हैं? पोस्ट आइसोमेट्रिक स्ट्रेच विधि। इसमें क्या होता है कि प्रगाहकों की तंत्रिका मांसपेशियों को उत्तेजित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छे लचीलेपन के लिए शरीर के कौन से भाग इसके अनुरूप होने चाहिए? ऑप्शन है हृदय, संधि, लिगामेंट। तो दोस्तों लचीलापन अक्सर हमारे जोड़ों की गति से ही होता है। जैसे यहाँ पे जो होगा लचीलेपन के लिए शरीर के कौन से भाग इसके अनुरूप होने चाहिए? तो हमारा संधि यानी जोड़ और लिगामेंट्स यानी कि स्नायु जो है वो दोनों अनुरूप होने चाहिए, इन्हीं से लचीलापन विकसित होता है। तो सेवन का कौन सा आंसर है दोस्तों? Option number D, B and C दोनों।
यानी हमारा जोड़ और लिगामेंट अनुरूप होना चाहिए लचीलापन विकसित करने के लिए, अच्छे लचीलेपन के लिए। नेक्स्ट है चाल यानी कि गति क्षमता के कितने प्रकार होते हैं? तो दोस्तों चाल जो है वह पांच प्रकार का होता है। चाल कितने प्रकार का होता है? पांच प्रकार का होता है। जैसा कि दोस्तों मैं strength, endurance, flexibility, speed, coordination सभी पर एक एक करके वीडियो डिटेल में बनाई हूँ, उन सभी वीडियोज को आप देखेंगे तो सभी डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पे चाल यानी स्पीड पांच प्रकार का होता है। कौन कौन से होते हैं? रिएक्शन एबिलिटी जिसे प्रतिक्रिया योग्यता बोलते हैं, एक्सीलरेशन एबिलिटी जिसे त्वरण योग्यता कहते हैं, मोमेंट ऑफ स्पीड वेलोसिटी यानी गति की चाल, चौथा है लोकोमोटर एबिलिटी जिसे प्रचलन योग्यता बोलते हैं, पांचवा है स्पीड इंड्योरेंस यानी चाल सहनशीलता। इसके बारे में जानने के लिए दोस्तों आप स्पीड वाले वीडियो को जरूर देख लीजिए, आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गति योग्यता की साधारण प्रतिक्रिया योग्यता यानी सिंपल रिएक्शन को विकसित करने के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? जैसे कि दोस्तों जो गति यानी स्पीड होती है उसके रिएक्शन एबिलिटी यानी कि प्रतिक्रिया योग्यता जो है दो प्रकार की होती है। दोस्तों प्रतिक्रिया योग्यता कहते किसे हैं? प्रतिक्रिया यानी रिएक्शन, यानी कि जो एक संकेत पर, यानी वह क्षमता जो एक संकेत पर जल्दी व सही रूप से प्रतिक्रिया करती है, जैसे कि आंखों से देखकर, कानों से सुनकर, खेलों के दौरान स्थिति के अनुसार, जैसे कि 100 मीटर स्पार्टा दौड़ में, फर्राटा दौड़ में बंदूक की आवाज द्वारा संकेत मिलते ही तुरंत दौड़ स्टार्ट कर देना, ये क्या है? रिएक्शन है। उस बंदूक की आवाज सुनते ही आप रिएक्शन किए, तुरंत दौड़ना स्टार्ट कर दिए। यह दोस्तों दो प्रकार की होती है, साधारण प्रतिक्रिया योग्यता यानी कि सिंपल रिएक्शन एबिलिटी एंड दूसरा है जटिल प्रतिक्रिया योग्यता यानी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन एबिलिटी। तो इसमें क्या पूछा है? सिंपल रिएक्शन एबिलिटी को विकसित करने की कौन कौन सी विधियां होती हैं? तो इसमें होती है आपका पुनरावृत्ति विधि जिसे रिपीटेशन मेथड कहते हैं, एंड अंश विधि जिसे पार्ट मेथड कहते हैं, सामान्य विधि यानी कि जनरल मेथड। उपयुक्त सभी यहाँ पे सही होगा। एक सेंसरी मेथड भी होता है। तो यहाँ पे सिंपल रिएक्शन एबिलिटी यानी साधारण प्रतिक्रिया योग्यता में ये सभी आते हैं, उपयुक्त सभी होगा। नेक्स्ट है गति योग्यता की जटिल प्रतिक्रिया योग्यता यानी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन एबिलिटी को विकसित करने की कौन कौन सी विधि अपनाई जाती है? तो दोस्तों इसमें दो विधियां अपनाई जाती हैं, पूर्वानुमान और अनुक्रिया। यानी कि पूर्वानुमान यानी कि एंटीसिपेशन, अनुक्रिया यानी रिस्पॉन्स, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ए एंड बी दोनों।
नेक्स्ट है, गति चाल को विकसित करने के लिए कौन-कौन से तरीकों से अभ्यास कराया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन है तेज गति से किसी चाल की पुनरावृत्ति, यानी बार बार उसको तेज गति से करो। एंड बी है आसान आसन की स्थिति में किसी चाल का अभ्यास करना। एंड सी है अभ्यास को तेज एवं लाभदायक लयात्मक तरीके से कराना। ये है गति को, गति की चाल को विकसित करने के तरीके। उपयुक्त सभी यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट है चाल सहनशीलता को विकसित करने के लिए किन विधियों का उपयोग किया जाता है? दोस्तों चाल सहनशीलता यानी कि स्पीड इंड्योरेंस को विकसित करने के लिए पुनरावृत्ति विधि यानी रिपीटेशन मेथड एंड अंतराल विधि यानी कि इंटरवल मेथड का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। ए एंड बी दोनों ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको जरूर याद कर लीजिए। यानी चाल सहनशीलता यानी स्पीड इंड्योरेंस को विकसित करने के लिए पुनरावृत्ति मेथड यानी रिपीटेशन मेथड एंड अंतराल विधि यानी कि इंटरवल मेथड। तो इसको गांठ बांध लीजिए, repetition method and interval method ये क्या है, चाल सहनशीलता विकसित करने के लिए उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभिन्न खेल गतिविधियों की विशेषताओं के आधार पर ब्लूम ने खेलों की किन सात सात महत्वपूर्ण समन्वय तालमेल योग्यताओं का वर्णन किया है? तो दोस्तों जैसा कि समन्वय योग्यता यानी कोऑर्डिनेशन एबिलिटी जो है वह सात प्रकार का होता है। जैसे कि मैं उसका ट्रिक भी बताई हूँ, कोऑर्डिनेशन एबिलिटी वाले वीडियोज को जा करके देख लीजिए दोस्तों, सभी डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। जैसा कि यह सात प्रकार का होता है, उसका ट्रिक मैं बताई थी A B C D R R O. तो यहाँ पे जैसे कि दिया है निर्धारण योग्यता यानी ओरिएंटेशन एबिलिटी तथा प्रतिक्रिया योग्यता यानी रिएक्शन एबिलिटी। बी है संतुलन योग्यता यानी balance ability and adaptation ability यानी कि अनुकूलन योग्यता। सी है युग्मन की योग्यता यानी क्यूपलिंग एबिलिटी तथा पृथक्करण की योग्यता यानी डिफ्रेंसिएशन एबिलिटी। डी है तालमेल योग्यता एंड रिदमिक एबिलिटी तथा उपयुक्त सभी। तो दोस्तों ये उपयुक्त सभी हैं आपके कोऑर्डिनेशन यानी तालमेल योग्यता, समन्वय तालमेल योग्यताओं का एग्जाम्पल। ये सात प्रकार के होते हैं, A B C D R R O यानी कि एडाप्टेशन एबिलिटी अनुकूलन योग्यता, बैलेंस एबिलिटी संतुलन योग्यता, क्यूपलिंग एबिलिटी युग्मन योग्यता, डिफ्रेंशिएशन एबिलिटी पृथक्करण की योग्यता, रिदमिक एबिलिटी संतुलन योग्यता या तालमेल योग्यता, ठीक है, रिएक्शन एबिलिटी प्रतिक्रिया योग्यता, ओरिएंटेशन एबिलिटी निर्धारण योग्यता, ठीक है।
एंड दोस्तों नेक्स्ट है, स्फूर्ति को प्रभावित करने वाले तत्व कौन से हैं? स्फूर्ति यानी हमारा आयु, मौसम, थकावट, ये तीनों हमें प्रभावित करते हैं दोस्तों। क्या आप बुढ़ापे में उतना एक्टिव रहेंगे? नो। आपका आयु छोटा बच्चा रहेगा तो आपका रहेंगे नहीं। मौसम आपका खराब रहेगा, बहुत ज़्यादा गर्मी है या बहुत ज़्यादा ठंडी है वो भी प्रभावित करेगा। आप थके हुए हैं तो भी प्रभावित करेगा, तो भी सभी यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट है शारीरिक शारीरिक स्वास्थ्यता को प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक हैं? तो हमारे शारीरिक स्वास्थ्यता यानी कि जो फिजिकल हेल्थ है उसको इफेक्ट करने वाले कौन कौन से कारक हैं? ऑप्शन है आयु, लिंग तथा शारीरिक बनावट, बी है खुराक तथा मौसम। तो दोस्तों ये दोनों आपको प्रभावित करते हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ए एंड बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गति को प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक हैं? ऑप्शन है खिलाड़ी की गतिशीलता तथा विशेष ताकत, बल व सहन शक्ति, तकनीक, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे दोस्तों ये सभी कारक गति को प्रभावित करते हैं। ऑप्शन नंबर डी होगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक स्वस्थता से क्या क्या लाभ होते हैं? ऑप्शन है उन्नत स्वास्थ्य तथा तंदुरुस्ती में सुधार, यानी शारीरिक स्वास्थ्यता यानी फिजिकल फिटनेस से क्या क्या लाभ होते हैं, यानी उन्नत स्वास्थ्य तथा तंदुरुस्ती में सुधार, उन्नत रंग रूप, सामाजिक जीवन का बढ़ना तथा दमखम यानी स्टेमिना बढ़ना, उपरोक्त सभी। दोस्तों फिजिकल फिटनेस यानी शारीरिक स्वास्थ्य से ये सभी लाभ होते हैं, उपरोक्त सभी यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक स्वास्थ्यता एक व्यक्ति को उन्नत स्वास्थ्य किस रूप में प्रदान करती है? ऑप्शन है दिल और फेफड़ों की कार्यक्षमता बढ़ाती है, कोलेस्ट्रॉल का स्तर घटाती है तथा पेशी ताकत बढ़ाती है, रक्तचाप घटता है तथा वजन घटता है। तो दोस्तों ये सभी क्रियाएं होती हैं आपके शारीरिक स्वास्थ्य यानी फिजिकल फिटनेस से एक व्यक्ति को उन्नत स्वास्थ्य प्रदान होता है, ये सभी क्रियाएं होती हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट दोस्तों, एक ही स्थान पर दौड़ने पर लगभग कितनी कैलोरी की खपत होगी? जब एक ही स्थान पर आप दौड़ रहे हैं तो साढ़े पाँच सौ कैलोरी यानी पाँच सौ पचास कैलोरी खपत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छह मील प्रति घंटे की रफ्तार से साइकिलिंग करने पर लगभग कितनी कैलोरी ऊर्जा का व्यय होगा? तो आप छह मील प्रति घंटे की रफ्तार से साइकिलिंग कर रहे हैं तो आपको कितनी कैलोरी ऊर्जा का व्यय होगा? तो आपको चार हजार से पाँच हजार कैलोरी की ऊर्जा का व्यय होगा। एंड दोस्तों जितना लंबा दूरी होगा उतना ही ज़्यादा कैलोरी आपको बर्न होगा।
नेक्स्ट है, चार मील प्रति घंटा की दर से चलने पर कितनी कैलोरी की खपत होगी? तो इसमें आपका ढाई हजार से तीन हजार कैलोरी की खपत होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर या देह की मुख्य तौर पर सेल्डन द्वारा कितने और कौन कौन सी किस्में बताई गई हैं? तो दोस्तों सेल्डन ने तीन बॉडी टाइप्स बताए हैं, एंडोमोर्फ, मेसोमोर्फ, एक्टोमोर्फ। उपरोक्त सभी। एंडोमोर्फ गोलकाय होता है और प्रसन्नचित्त होता है, मिलनसार होता है। एंड मेसोमोर्फ जो होता है बॉडी से फिट होता है, मांसपेशी ताकत ज़्यादा होती है। एंड एक्टोमोर्फ जो होता है वह दुबला पतला शरीर वाला होता है, एथलेटिक्स में ज़्यादा वो कामयाब होता है। एंड जो मेसोमोर्फ होता है वह हर एक क्रिया करने में कामयाब होता है। जो एंडोमोर्फ होता है, जो छोटा कद वाला और मोटा शरीर होता है, वह कुश्ती आदि भारी खेलों में ज़्यादा कुशल होते हैं। तो यहाँ पे सेल्डन ने कौन से वर्ग में बांटा है बॉडी टाइप को? एंडोमोर्फ, मेसोमोर्फ, एक्टोमोर्फ। यहाँ पे उपरोक्त सभी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलाड़ी के अच्छे प्रदर्शन के लिए चिंता का स्तर कितना होना चाहिए? तो दोस्तों न हाई होना चाहिए न लो होना चाहिए, बीच का स्तर, मध्यम वर्ग का होना चाहिए। नेक्स्ट है, एक खिलाड़ी को अपने अभ्यास से लगभग कितने घंटे पहले भोजन करना चाहिए? तो दोस्तों कोई भी आप फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हैं, कोई भी अभ्यास कर रहे हैं, तो उससे तीन से चार घंटे पहले आपको भोजन करना लेना चाहिए, ठीक है, इससे कम में नहीं। नेक्स्ट है, कौन सा समय कसरत के लिए श्रेष्ठ माना जाता है? तो दोस्तों कसरत यानी व्यायाम के लिए सुबह का समय सबसे उत्तम माना जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए दोस्तों, और बने रहिए डेली बेसिस पे। एंड फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिसमें वीडियो का आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।